Hello friends, welcome to my YouTube channel Study Wala. Retail management का Unit-4 आज इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। इसमें जो मेन टॉपिक है हमारा Retail locations, कि Retail locations क्या होता है। आप एक बार अपने से पहले थिंकिंग कर ले, सोच लें कि Retail locations क्या हो सकता है, फिर हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो चलिए, आपने Retail locations देख लिया। अब यहाँ पर देखते हैं कि Retail locations होता क्या है। Before visiting a mall और अ शॉप, किसी भी मॉल और शॉप्स में, दुकान में विजिटिंग करने से पहले the first question that arises in consumers mind is how far do I have to walk और ड्राइव। किसी भी दुकान या किसी भी मॉल या किसी भी शोरूम विजिट करने से पहले, जाने से पहले, पहले जो क्वेश्चंस आता है कंज्यूमर्स का, वो आता है कि हमें कितना दूर चलना होगा, कितना दूर जाना होगा, कितना ड्राइव करना होगा। ऑब्वियस सी बात है कि आप भी ज़रूर सोचते होंगे किसी भी मार्केट या मॉल या किसी भी दुकान पे विज़िट करने से पहले कि यार कितने दूर जाने हैं, यहाँ से कितना किलोमीटर होगा, कितना दूरी है, ये सारी चीज़ें आप भी ज़रूर सोचते होंगे। In populous cities such as Delhi, Mumbai, Bangalore, Kolkata, to name a few, in populations जो सिटीज़ हैं जैसे दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर, कोलकाता, ये सारी जो सिटीज़ हो गए, ये बहुत ज़्यादा इसमें पॉपुलेशंस हैं। Consumers face rush hour traffic jams. Consumers कुछ कुछ घंटे तक, कुछ कुछ देर तक जो है ट्रैफिक जैम में फंसे रहते हैं। अगर रोड पे जाते ट्रैफिक इतने होते हैं कि घंटों घंटे तक ट्रैफिक जैम में फंस के रह जाते हैं। इन सच केसेस, इस केस में तब क्या हो सकता है, to access a retail outlet to procure day to day needs becomes very difficult. इनके इस केस में क्या होता है कि जो रिटेल आउटलेट्स है वो प्रोक्योर दिन ब दिन हमारा वो एक ज़रूरत बनता जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है। घर से दूर अगर कहीं आप शॉपिंग के लिए जाते हैं, कोई मॉल वगैरह में, कोई शॉप में, अगर जैम में फंस जाते हैं तो बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। It is very important for the consumers to have retail stores near where they stay. ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है कंज्यूमर्स के लिए एक रिटेल शॉप्स जहाँ वो रहते हैं। ऑब्वियस सी बात है कि जहाँ पर पॉपुलेशन सिटीज़ जो हैं, जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशंस हैं, उनके लिए क्या हो जाता है कि अगर वो सोचते हैं कि जितने पास उनके रिटेल शॉप्स हो जाए, जितने पास उनके मॉल्स वगैरह हो जाए या शॉप्स वगैरह हो जाए, तो वो आसानी से उस वहाँ से परचेज़ कर सके, शॉपिंग्स कर सके, ताकि उसको किसी भी तरीके का जैम में फंसने का नौबत ना आए। आप भी वैसा ज़रूर सोचते होंगे। तो I hope कि आपको Retail locations समझ में आ गया होगा। अब उनके इम्पोर्टेंस देख लेते हैं कि बिजनेस, Retail business में क्या इम्पोर्टेंस है लोकेशंस का। Importance of location in retail business. पहला पॉइंट से business location is a unique factor which the competitors can not imitate. Business locations obviously बात है कि वो एक बहुत अच्छा फैक्टर है, बहुत यूनिक फैक्टर है। लोकेशंस बहुत ज़्यादा मायने रखता है आपके बिजनेस के लिए, जो एक कॉम्पिटिटर्स जो इमिटेट नहीं कर सकता है आपको। It can give a strong competitive advantage. ये BusinessLocations जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एडवांटेजेस हो सकता है अपने कॉम्पिटिटिव को पछाड़ने के लिए, पीछे रखने के लिए। नंबर टू है selection of retail location is a long term decisions. अगर कोई भी आप अगर डिसीजंस लेते हैं सिलेक्शन करने का रेट लोकेशंस को, तो ये शॉर्ट टर्म्स के लिए आप नहीं कर रहे हैं, ये लॉन्ग टर्म डिसीजंस होता है कि भाई यहाँ पर जो बिजनेस है हमारा ये लॉन्ग टर्म के लिए रहेगा, ना कि दो चार दिन के लिए, एक आध साल के लिए। Number three, it requires long term capital investment. और उस पर एक लॉन्ग टर्म कैपिटल इन्वेस्ट आप करते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए आपको कैपिटल इन्वेस्ट करना होता है लोकेशन चूज़ करने में। Locations can help to change customers buying habits. Locations भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है आपके बिजनेस में कि कंज्यूमर्स का जो बाइंग बिहेवियर है, हैबिट्स है, वो बदल जाते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि कंज्यूमर्स दूर जाना नहीं चाहते, पास के ही जो उसके नियर में, नियरेस्ट में जो मॉल्स पड़ता है, स्टोर पड़ता है, वहीं से वो परचेज कर लेते हैं। Good location is the key element for attracting consumers, customers to the outlet. एक अच्छा लोकेशन जो है वो अट्रैक्टिव करने में कस्टमर्स को वो मेन एलिमेंट्स भी हो सकता है आपके बिजनेस के लिए। तो I hope कि आपको इनके इम्पोर्टेंस समझ में आया होगा। अगर नहीं आया है तो आप फिर से दोबारा देख सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। आप सेम एज it is ऐसी एग्जाम में लिख देना, आपको पूरे मार्क्स आ जाएंगे। भैया हमने तो मीनिंग एंड डेफिनेशंस पढ़ लिया, अब उनके इम्पोर्टेंस भी देख लिया हमने। अब इनके टाइप्स कितने होते हैं, इनके क्या-क्या टाइप्स हैं। तो पहला जो टाइप्स है BusinessLocations के, वो पहला है सॉलिटरी साइट्स। These अब ये सॉलिटरी साइट्स क्या होते हैं?
तो देख लेते हैं हम लोग, फिर डिस्कस करेंगे। These are single free standing shops. ये सिंगल जो बिजनेस होते हैं, जो स्टैंडिंग शॉप्स होते हैं, आपने देखा होगा कि बहुत सारे दुकानों के सामने छोटी-छोटी जो दुकान लगे रहते हैं, वो खड़े-खड़े अपने कस्टमर्स को सर्विसेज देते हैं, उसी को सॉलिटरी साइट्स कहा जाता है। Which are isolated from other retailers, जो दूसरे रिटेलर्स के सामने, दूसरे दुकानदार के सामने वो अपनी छोटे-छोटे दुकानदार दुकानदारी कर लेते हैं। They are position on roads और नियर अदर रिटेलर्स और शॉपिंग सेंटर्स। जो आपने देखा होगा कि रोड के बगल में छोटे-छोटे दुकानें लगी होती है, या कोई भी बड़े दुकान के सामने छोटे से टपरी लगा के रहते हैं, अपना दुकानदारी कर लेते हैं। They are mainly used for food and non food retailing. Basically इस तरीके के जो दुकानदार होते हैं, जो शॉप्स होते हैं, वो चाहे तो फूड बेच रहे होते हैं या नॉन फूड रिटेलिंग करते होंगे। बेसिकली आपने देखा होगा कि चाट पकौड़े के दुकान कहीं पे लगे होते हैं, कोई भी मॉल के सामने, कोई भी दुकान के सामने या कोई भी रोड के पास में। तो इस तरीके का जो आ, जो शॉप्स होते हैं, दुकान होते हैं, उसको सॉलिटरी साइट्स कहा जाता है। अब इनके एडवांटेजेस क्या हैं? एडवांटेजेस इनका है पहला कि लेस ऑक्यूपेंसी कॉस्ट, इस पर ज़्यादा कॉस्ट नहीं लगता। इस तरीके का जो शॉप्स लगाते हैं इसमें बिल्कुल भी ज़्यादातर कॉस्ट नहीं लगता है। एंड नंबर टू है अवे फ्रॉम कंपटीशन, इसमें कोई कॉम्पिटिशन्स नहीं होता है, बहुत कम ही कॉम्पिटिशन्स इसमें होते हैं। नंबर थ्री है लेस ऑपरेशंस रेस्ट्रिक्शंस, और इस पर ऑपरेशंस का कोई बोझ नहीं होता, बिल्कुल भी नहीं, इस पर कोई भी ऑपरेशंस का काम नहीं होता है। एंड डिसएडवांटेजेस भी हैं इनके कि नॉन पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक, इस पर इस तरीके का शॉप्स में ज़्यादा ट्रैफिक नहीं होता है, ज़्यादा लोग नहीं होते हैं। लो विजिबिलिटी, इस पर ज़्यादा लोग नहीं दिखते हैं, आपको ज़्यादातर खाली ही दिखेंगे इस तरीके का शॉप्स में। एंड नंबर टू है प्लान शॉपिंग एरियाज़, जो नंबर टू इनके जो Business लोकेशंस के जो टाइप्स हैं वो नम, दूसरा टाइप्स है कि प्लान शॉपिंग्स एरियाज़, जो भी शॉपिंग्स एरिया है वो प्लान करके ही शॉप लगाए जाते हैं। These are retail locations that are architecturally well plan to provide a number of outlets preferably under a theme. इस तरीके का जो Retail location हैं वो आर्किटेक्चर्स के द्वारा वेल अच्छा से प्लान किया जाता है और कुछ आउटलेट्स नंबर्स को ये प्रोवाइड्स किए जाते हैं। These sites have large की रिटेल ब्रांड स्टोर्स. इस तरीके का साइट्स में क्या होते हैं, बड़े बड़े ब्रांड लार्ज दुकानें बनती है, इस पर बड़े बड़े ब्रांड्स के स्टोर्स बनते हैं। जैसे मॉल में आपने देखा होगा कि बहुत बड़े साइट्स पे एक मॉल बनाया तो उसमें बड़े बड़े ब्रांड्स आते हैं। There are various types of planned shopping centre such as neighbourhood और community centres, malls, lifestyle centres etc. आपने देखा होगा कि जो मॉल्स बनते हैं वो बिल्कुल आर्किटेक्चर्स के द्वारा उस पर प्लान किए जाते हैं और तब उस पर एक शॉपिंग मॉल खड़े कर खड़े करे जाते हैं और उसमें अलग अलग तरीके का हर ब्रांड आते हैं अलग अलग तरीके का ब्रांड्स उस पर आते हैं, लाइफस्टाइल्स, मॉल्स, सेंटर्स इस तरीके को बनाया जाता है। तो I hope कि आपको प्लान शॉपिंग्स भी समझ में आया होगा, जहाँ पर मीन्स के प्लान करके लोकेशंस बिठाया जाता है, जिस लोकेशंस को प्लान करके बिजनेस बिठाया जाता है उसी को प्लान शॉपिंग एरियाज कहेंगे। अब इनके एडवांटेजेस भी तो कुछ होंगे, हमने मीनिंग डेफिनेशंस देख लिया प्लान शॉपिंग एरियाज़ के, तो उनके एडवांटेजेस भी हैं क्या हाई विजिबिलिटी, इस पर हाई विजिबिलिटी भी होता है। नंबर टू है हाई कस्टमर ट्रैफिक, जाहिर सी बात है कि मॉल्स वगैरह अगर खोलेंगे तो उसमें कस्टमर्स ज़्यादा होते हैं, उस पर ट्रैफिक ज़्यादा होते हैं कस्टमर्स के। एक्सीलेंट पार्किंग फैसिलिटीज़, इतने बड़े जब आप मॉल खोलेंगे, मॉल ओपन करेंगे तो उस पर पार्किंग फैसिलिटीज़ भी आपको देना पड़ेगा। इस पर डिसएडवांटेजेस है इनके कि हाई सिक्योरिटी रिक्वायर्ड, इतने बड़े शॉप्स चलेंगे, मॉल चलेंगे तो उस पर हाई सिक्योरिटी का भी ज़रूरत पड़ती है। हाई कॉस्ट ऑफ ऑक्यूपेंसी, इस पर कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा लग जाता है आपको उसकी इतनी मेंटेनेंस करने में। नंबर थर्ड है अनप्लान्ड शॉपिंग एरियाज़, जिस पर किसी भी तरीके का कोई भी प्लानिंग नहीं होता है उसे अनप्लान्ड कहा जाता है। आप चलिए देख लेते हैं, आपने खुद से देख लिया कि अनप्लान्ड शॉपिंग जिस पर प्लान नहीं किया जाता है जिस बिजनेस को करने के लिए उसे अनप्लान्ड कहा जाता है। बट यहाँ पर है कि these are retail locations that have evolved over time and have multiple outlets in close proximity. इस तरीके का Retail locations में क्या होता है कि वो इवॉल्व होते हैं ओवर टाइम और उस पर मल्टीपल आउटलेट्स होते हैं क्लोज प्रॉक्सीमेटली में, ठीक है, कि उस तरीके का बिजनेस, उस तरीके का लोकेशन जिस पर प्लानिंग ना किया जाए और बिजनेस लगा दिया जाए, बिठा दिया जाए, उसी को अनप्लान्ड शॉपिंग एरियाज कहेंगे। नंबर वन है central business district such as traditional downtown areas in cities और टाउन्स। टाउन्स में आप देखे होंगे कि जो अनप्लान्ड लोकेशन से कुछ भी मतलब कहीं पर भी कोई ठेला लगा के बैठा है, कोई भी किसी तरीके का दुकान कर के बैठा है, तो ये इस तरीके का जो जगह होता है, इस तरीके का जो दुकानें होती है वो अनप्लान्ड होता है। कोई स्ट्रीट में कर लिया, कोई अपने गली में मोहल्ले में कर लिया, इस तरीके का। नंबर टू है secondary business district in larger cities and main street और हाई स्ट्रीट लोकेशंस। जो सेकेंडरी बिजनेस डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो लार्ज सिटीज़ में भी होते हैं और मेन स्ट्रीट में और हाई स्ट्रीट लोकेशंस में लगे होते हैं अपने अपने स्ट्रीट में। लोकेशंस अलोंग आ स्ट्रीट और मोटरवे लोकेशंस पे, ऐसे ऐसे लोकेशंस पे जो मोटरवे जो रास्ते होते हैं, मोटरवे जो स्ट्रीट होते हैं, उस पर भी इस तरीके का लोकेशंस पे बिजनेस सेटअप किए जाते हैं। उसके एडवांटेजेस हैं high pedestrian traffic during business hours. इस पर इस तरीके का बिजनेस में देखेंगे आपके ज़्यादातर ट्रैफिक्स होते हैं। जैसे आप बस स्टैंड में देखे होंगे कि किसी तरीके का कुछ भी बिजनेस लगे होते हैं, रेलवे स्टेशंस में देखे होंगे, तो इस तरीके का जो बिजनेस सेटअप किया जाता है इस पर भी हाई ट्रैफिक्स होते हैं जो कि अनप्लान्ड है। हाई रे, हाई रेजिडेंट ट्रैफिक, इसमें हाई रेजिडेंट भी जाते हैं। नियर बाय ट्रांसपोर्ट हब, और उस पर उसके नियर बाय में ट्रांसपोर्ट हब भी होते हैं। अब डिसएडवांटेजेस हैं, हाई सिक्योरिटी रिक्वायर्ड, इस पर हाई सिक्योरिटी, जाहिर सी बात है खुले में दुकान रहती है तो हाई सिक्योरिटी का हाई सिक्योरिटी का भी रिक्वायर्ड होता है। पुअर पार्किंग फैसिलिटीज़, इस पर पार्किंग का फैसिलिटीज़ नहीं के बराबर होता है। अब रेलवे स्टेशन में अगर दुकानें लगी है तो उस पर कौन पार्किंग का फैसिलिटीज़ देगा, अगर बस स्टैंड में लगी है तो उस पर भी फैसिलिटीज़ नहीं होता है ज़्यादा कि आपके दुकान को सामने आपको कोई पार्किंग करने दे। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा, और नहीं आया तो आप कमेंट्स में बता सकते हैं, मैं दोबारा से इसे समझा दूंगा। और इसके जो आने वाले यूनिट्स हैं उसको भी आप देखने के लिए चैनल पे बने रहें। यूनिट फाइव इनके आने वाले हैं, तो इनको भी देखने के लिए आप चैनल पे बने रहें। Thank you so much, keep watching, keep support.